नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने चैनल पर। देखिए फ्रेंड्स, ये Marigold का पौधा है, एक ही प्लांट्स एक ही गमले में लगाई हूँ। कितने सुंदर फ्लावर खिली है। मैं जो जो केयर करके ये फ्लावर को, ये प्लांट्स को जो केयर मैं करी, करती हूँ, उसी के बारे में मैंने आज कुछ बातें आप लोग के साथ साझा करना चाहती हूँ। पहले ये फ्लावर हर मौसम में चलने वाले देसी वाला फ्लावर है ना, इसीलिए वो हर मौसम में चलती है, अच्छी तरह से चलती है। गर्मी में भी बहुत अच्छी तरह से आती है, लेकिन वो विंटर में भी, वो सॉरी गर्मी में, विंटर में विंटर में जो आती है वो उसको इनका बोलते हैं, वो उसका फ्लावर थोड़ा बड़ा होता है। लेकिन ये वाला पौधा लगाएंगे तो भी वो आएगा, लेकिन विंटर में जो हम Marigold लगाते हैं उसको ज़्यादा तरह ज़्यादातर हम हाइब्रिड का वैरायटी चूजते चू, चूज करते हैं। लेकिन ये देसी वाला बहुत अच्छे फ्लावर देती है हर महीने। अगर इसको रोटेशन कर कर के लगाएंगे, उसका कटिंग भी बहुत अच्छी तरह से चल जाता है और उसका जो फ्लावर है सूख जाने के बाद उसको भी अगर हम लोग ज़मीन पर डालेंगे सीड के, सीडलिंग के लिए, वो भी अच्छी तरह से उग जाती है। इसका पहले मैं उसका मिट्टी के बारे में बात कर लेना चाहती हूँ। मिट्टी पहले मैंने जो भी प्लांट्स लगाती हूँ, मैं मिट्टी के ऊपर थोड़ा ज़्यादा काम करती हूँ। उसके बाद इतना देखभाल करने के लिए मेरे पास भी समय नहीं है, लेकिन मिट्टी मैंने अच्छी तरह से प्रिपेयर करती हूँ। मिट्टी को थोड़ा धूप भी दिखाती हूँ। उसके बाद मिट्टी में थोड़ा पोरस बनाने के लिए कभी राइस हस्क को हो या कुछ सैंड वगैरह कुछ भी मिलाकर मैं उसको पोरस मिट्टी बनाती हूँ। उसके बाद ये हेवी फीडर होता है, क्योंकि इतने मात्रा से वो फ्लावर दे फ्लावरिंग करता है, इसीलिए इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा कंपोस्ट मिलाती हूँ। मेरे किचन वेस्ट में जो भी मैं कंपोस्ट बनाती हूँ उसको और वर्मी कंपोस्ट मिलाकर ये प्लांट्स को मैंने लगाया था। कीड़े का ज़्यादा कुछ अटैक नहीं होता है इस यहाँ पर, इस प्लांट्स पर। और इसमें एक ही बात बहुत अच्छी है, ये सॉइल को रिक्लेम करती है, जो मिट्टी सुधारक काम करती है। मिट्टी में जो भी फंगस वगैरह होती है, ये प्लांट्स लगाने के बाद वो फंगस सारे ख़त्म हो जाते हैं। और धूप इसको अच्छी मात्रा में मिलना चाहिए। बारिश में भी वो ठीक ठाक चलता है, लेकिन धूप में वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग देता है। तीन चार महीने वो ज़्यादा फ्लावर देती है, उसके बाद उसका थोड़ा फ्लावर कम हो जाता है। लेकिन हम लोग अगर उसका कटिंग भी सीरियली लगाएंगे तो एक पौधा ख़राब हो जाएगा तो दूसरे वाला पौधा अच्छे से उगेगी और फ्लावर का कमी कभी भी महसूस नहीं होता है इस प्लांट्स लगाने के बाद। ये प्लांट्स में दो कलर, सॉरी ये वाला जो फ्लावर है दो ही दो कलर में मिलता है, ज़्यादातर येलो और ये ऑरेंज। जो फ्रेंच Marigold है वो बहुत सारे कलर में अवेलेबल होता है। फ्रेंड्स देखिए, मैं कुछ ज़्यादा केयर कुछ नहीं करती, लेकिन मेरे प्लांट्स बहुत सुंदर और स्वस्थ है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मंडाविला का प्लांट्स देख रहे हैं, ये ग्रो बैग में तीनों कलर में मैंने लगाया था। मेरा जो बेडरूम के बाहर जो विंडोज़ है मैं वहाँ पर रखी रखा था, उसको मुझे निकालना पड़ा, इसलिए वो भी बहुत सुंदर है। यहाँ पर धूप बहुत अच्छी है आती है, इसलिए प्लांट्स मेरे सारे हरे भरे और स्वस्थ है। फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो आप लोग को अच्छी लगेगी तो मेरे ये वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे। अगर मेरे चैनल को अभी तो सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends for watching.